नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Drishti IAS Editorial Analysis के एक नए एपिसोड में। इस Editorial Analysis में हम तीन चीज़ें करते हैं। पहला, एडिटोरियल का लिंक स्थापित करते हैं यूपीएससी सिलेबस के साथ। दूसरा, एडिटोरियल के की पॉइंट्स को समझने की कोशिश करते हैं। और तीसरा, कोई की कॉन्सेप्ट अगर एडिटोरियल में आया है जो कि एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है तो उस पर भी चर्चा करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का Editorial Analysis. आज का एडिटोरियल हमने इंडियन एक्सप्रेस से लिया है और ये 8 तारीख को आया है। और एडिटोरियल का शीर्षक है दिल्ली डिक्टेट। यहाँ आपको पता होना चाहिए कि डिक्टेट जो अंग्रेजी का शब्द है, इसका मतलब होता है एक फरमान इशू करना। सरकार के द्वारा एक फरमान जारी किया गया है। और डिक्टेट जब कहा जाता है तो इसका मतलब है कि इसमें सभी की रजामंदी शामिल नहीं है। ये एक तरीके का फरमान दिया गया है दिल्ली सरकार के द्वारा, जिसमें कि शायद सभी लोग इससे इत्तेफाक नहीं रखते हैं। और एडिटोरियल कहता है कि दिल्ली सरकार ने एक एफआईआर दर्ज कराई है एक हॉस्पिटल के खिलाफ, सिर्फ कोई एडमिनिस्ट्रेटिव लैप्स के लिए, जिसमें कि जिस तरीके से डेटा दिल्ली सरकार को चाहिए था उस तरीके से डेटा हॉस्पिटल ने प्रोवाइड नहीं कराया सरकार को। और एडिटोरियल कहता है कि ये सरकार की मनमानी भी दिखाता है और ये थोड़ा गलत भी है ऐसे समय में जबकि हॉस्पिटल्स इस COVID19 महामारी से जूझ रहे हैं और फ्रंट लाइन्स में हैं। तो आइए अब देखते हैं इसका सिलेबस के साथ लिंकेज। तो ये लिंक होता है डायरेक्टली GS Paper 2 के साथ, जहाँ की गवर्नेंस एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। और इसके अंतर्गत हम देखेंगे कि क्योंकि ये हेल्थ से ताल्लुक़ रखता है, COVID19 महामारी के संदर्भ में है, और हम जानते हैं कि हेल्थ स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है जो कि आर्टिकल 246 में आता है, जहां तीनों लिस्ट बताई गई हैं, स्टेट, कॉन्करेंट और यूनियन लिस्ट। तो ये लिंक होता है functions and responsibilities of the union and the state से। और ये इससे भी लिंक होता है issues relating to development and management of social sector services relating to health. और ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स ऑफ गवर्नेंस इससे भी ताल्लुक रखता है। तो सिलेबस के साथ लिंकेज स्थापित करने के बाद आइए आप देखते हैं इसके की पॉइंट्स। तो एडिटोरियल की तरफ जाने से पहले देखते हैं कि मसला है क्या। तो दिल्ली गवर्नमेंट ने एक एफआईआर लॉन्च की है, एफआईआर यानी कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, और इस एफआईआर को लॉन्च किया गया है Section 188 के अंतर्गत इंडियन पिनल कोड के। और यहाँ आपको पता होना चाहिए कि ये Section 188 of IPC क्या है, और ये काफ़ी चर्चा में रहा है पूरे लॉकडाउन के दौरान, क्योंकि कई सारे स्टेट्स ने इस सेक्शन के अंतर्गत लोगों को सज़ा दी है अगर उन्होंने लॉकडाउन को वायलेट किया है। और ये Section 188 of IPC तब लागू होता है जब कोई डिसोबीडियंस करता है किसी ऑर्डर की जो कि ड्यूली प्रोमलगेट किया गया है किसी पब्लिक सर्वेंट के द्वारा। और ये खास तौर से जब राज्य सरकारों ने एपिडेमिक डिजीजेज एक्ट 1897।
इसके द्वारा इस सेक्शन का उपयोग किया गया लोगों को सजा देने के लिए। तो ये Section 188 of IPC आपको पता होना चाहिए, ये प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। तो दिल्ली गवर्नमेंट ने सर गंगाराम हॉस्पिटल के खिलाफ एक एफआईआर लॉन्च की है और क्या बेसिस रहा है इस एफआईआर को लॉन्च करने का? तो दिल्ली सरकार ने ये कहा है कि जो उनकी RT-PCR app है उसके द्वारा जैसा डेटा चाहिए वो हॉस्पिटल प्रशासन ने उस फॉर्मेट में नहीं पहुंचाया है दिल्ली सरकार को, और इस वजह से दिल्ली सरकार ने वहाँ टेस्टिंग भी रोक दी पेशेंट्स की और ये एफआईआर भी दर्ज की है। और जो गंगाराम हॉस्पिटल है इसके मैनेजमेंट ने इस दिल्ली सरकार के कदम को अनवारंटेड और हैरेसमेंट बताया है कि ये सरकार उनको पीड़ित कर रही है और ऐसी कोई ज़रूरत नहीं थी इस तरीके के कदम को लेने के लिए। हॉस्पिटल ने ये भी कहा है लॉकडाउन के दौरान उनके पास डेटा ऑपरेटर्स नहीं मौजूद थे और इस वजह से वो जिस फॉर्मेट में डेटा चाहिए था उस तरीके से नहीं पहुंचा पाए हैं। इसको एक और नज़रिए से देखा जा रहा है कि दिल्ली सरकार का जो टेस्टिंग पे रवैया कुछ दिनों में बदला है, क्योंकि दिल्ली में केसेस बहुत ही भारी मात्रा में बढ़े हैं, तो दिल्ली सरकार ने अब कहा है कि टेस्टिंग सिर्फ जो सिम्टोमेटिक हैं, यानी कि जो लक्षण दिखा रहे हैं वैसे लोगों की ही होगी और उनके डायरेक्ट कॉन्टैक्ट्स की भी तब तक नहीं होगी जब तक या तो उन्हें कोई और बीमारी है या उनको कोई सीवियर सिम्टम नज़र आ रहा है। तो इस तरीके से टेस्टिंग को दिल्ली सरकार ने काफ़ी रिस्ट्रिक्ट किया है, जिसकी वजह से दिल्ली सरकार और केंद्र सरकार के बीच में भी थोड़ी सी टसल हो रही है, थोड़ा वाद विवाद चल रहा है। और यहाँ हमें याद रखना चाहिए कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने शुरुआत से ये कहा है कि जो स्ट्रैटेजी होनी चाहिए COVID19 के खिलाफ वो होनी चाहिए टेस्टिंग, टेस्टिंग और टेस्टिंग, यानी कि सबसे ज़्यादा टेस्टिंग की ज़रूरत है इस बीमारी पे रोकथाम लाने के लिए। और फिलहाल जो दिल्ली सरकार ने नियम बनाए हैं वो थोड़े से ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं और टेस्टिंग को कम कर रहे हैं। और इसमें लोग ये भी कह रहे हैं कि दिल्ली सरकार अब डिजीज़ के कर्व को फ्लैट करने की जगह डेटा के कर्व को फ्लैट करने की कोशिश कर रही है, जो कि गलत है। और फिलहाल जो प्रोसेस दिल्ली सरकार ने रखा है कि कोई भी जो सिम्टोमेटिक इंडिविजुअल है, जो सिम्टम्स दिखा रहा है, उसको पहले अपने नज़दीकी फ्लू क्लिनिक में जाना होगा, जो कि सारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में और 10 प्राइवेट अस्पतालों में भी मौजूद हैं, और वहाँ जाके उसको एक डॉक्टर से मिलना होगा जो उसके सिम्टम्स को देख के ये सर्टिफाई करेगा कि उसका टेस्ट होना चाहिए कि नहीं। और अगर उसे ये मिलता है कि उसका टेस्ट होना चाहिए तब उसे जाके एक लैब में जाकर टेस्ट करवाने की अनुमति होगी। तो आप देख सकते हैं कि ये सिस्टम टेस्टिंग का कितना लंबा है और प्रैक्टिकल में डिफ़िकल्ट है। तो इसी वजह से भी काफ़ी क्रिटिसिज्म हो रहा है कि दिल्ली सरकार को टेस्टिंग को और बढ़ावा देना चाहिए और इस तरीके का रेस्ट्रिक्टिव टेस्टिंग नहीं करनी चाहिए। तो इस जानकारी के बाद अब आइए देखते हैं कि एडिटोरियल में क्या बताया गया है। तो एडिटोरियल बात करता है कि दिल्ली के एक अस्पताल जो कि सर गंगाराम हॉस्पिटल है, उसके ऊपर दिल्ली सरकार ने एक एफआईआर दर्ज किया है जो कि प्रोसीजरल ओवरसाइट के मामले पे है कि उन्हें जो डेटा जिस फॉर्मेट में उपलब्ध कराना था, जो RT-PCR app है दिल्ली सरकार की, उसके माध्यम से वो अस्पताल ने नहीं करवाया है और इस वजह से सरकार ने उन पे एफआईआर दर्ज किया है। और ये दिखाता है सरकार की एक मनमानी, जो कि ऐसे COVID19 के वक्त में जायज़ नहीं है बिल्कुल। और एडिटोरियल आगे कहता है कि जैसे ही लॉकडाउन हटाया गया है, देश में कोरोना संक्रमण के मामलों में अत्यधिक वृद्धि देखी गई है और इस प्रकार संक्रमण वृद्धि ने भारत को दुनिया के सर्वाधिक संक्रमण प्रभावित देशों की सूची में डाल दिया है। और अगर आज की बात की जाए तो अब भारत विश्व के टॉप फाइव कंट्रीज में है, स्पेन को ओवरटेक कर लिया है। नंबर ऑफ केसेस की बात की जाए तो फैटेलिटी रेट अभी भी भारत में कम है और राजधानी दिल्ली अपने आप में एक हॉटस्पॉट बन गया है COVID19 का। और वर्तमान में दिल्ली में ताज़ा संक्रमणों की संख्या चार अंकों तक पहुंच गई है और लगातार दस दिनों से दिल्ली में एक हज़ार से ज़्यादा COVID19 पॉजिटिव केसेस के मामले सामने आ रहे हैं। और अगर बात की जाए तो अभी दिल्ली तीसरे स्थान पे है, पहले स्थान पे है महाराष्ट्र, दूसरे स्थान पे है तमिलनाडु और तीसरे स्थान पे दिल्ली है COVID19 संक्रमण के मामले में। और अगर पर कैपिटा बेसिस पे देखा जाए तो दिल्ली वाला जो एरिया है, रीजन है, वो नंबर वन पे है। और एडिटोरियल बताता है कि ये महामारी जब पहली बार फैली तो पूरी दुनिया को जो झटका लगा और डब्ल्यू एच ओ ने भी ये कहा था कि टेस्टिंग, टेस्टिंग, टेस्टिंग ही इस बीमारी से निपटने का एकमात्र उपाय है कि आप लोगों को टेस्ट करिए, उनको अगर वो पॉजिटिव निकलते हैं तो उनको आइसोलेट करिए और उनको ट्रीट करिए और उनके कॉन्टैक्ट्स को भी ट्रेस करिए और उन्हें भी क्वारंटाइन करिए। तो ये T T I T approach की ज़रूरत है और केंद्र सरकार भी इससे सहमत है। और राजधानी यानी कि दिल्ली में जैसे ही लॉकडाउन हटाया गया है, कोरोना संक्रमण में तीव्र वृद्धि हुई है और दिल्ली सरकार ने जो एफआईआर दर्ज की है वो की है सर गंगाराम अस्पताल के खिलाफ और उसके टेस्टिंग को बंद कर दिया है और इससे मरीजों को काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। और एडिटोरियल कहता है कि राज्य सरकार द्वारा परीक्षण को इस प्रकार निलंबित करना ज़्यादा अधिक चिंताओं को जन्म देगा और ज़्यादा दिक्कतें पैदा करेगा लोगों के लिए। और इस प्रकार अस्पताल में भर्ती एक जटिल प्रक्रिया हो गई है और इस तरीके के मौके पे जो अस्पताल एक मुख्य भूमिका निभा रहा है COVID19 के खिलाफ लड़ने में, उनके ऊपर एफआईआर दर्ज कराना दिल्ली सरकार को एक बहुत अच्छे लाइट में नहीं दर्शाता है। तो दिल्ली सरकार को इस पे पुनर्विचार करने की आवश्यकता है। और साथ ही साथ अस्पताल ने भी कहा है कि वो इस मामले पे कोर्ट भी जाएगा अगर दिल्ली सरकार अपना फैसला वापस नहीं लेती है। और यहाँ आपको एक और चीज़ पता होनी चाहिए कि दिल्ली सरकार ने एक और फैसला लिया है कि जो दिल्ली सरकार के अंतर्गत हॉस्पिटल्स हैं, इनमें केवल दिल्ली के जो निवासी हैं, दिल्ली रेजिडेंट्स, उन्हीं का इलाज होगा। और जो केंद्र सरकार के अंतर्गत जो अस्पताल आते हैं, जैसे कि एम्स है, सफदरजंग है, राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल है, इस तरीके के हॉस्पिटल्स में बाहर के लोगों को भी इलाज मिल सकेगा। लेकिन जो दिल्ली सरकार के अंतर्गत हॉस्पिटल्स आ रहे हैं उनमें सिर्फ दिल्ली के निवासियों को ही मिलेगा। और इसके पीछे दिल्ली सरकार ने अपने जो फीडबैक उन्होंने करीब सात लाख लोगों से लिया है, इसको एक कारण बताया है। दूसरा, दिल्ली सरकार ने एक एक्सपर्ट कमेटी बैठाई थी डॉक्टर महेश वर्मा की अध्यक्षता में, और इसमें पांच मेंबर थे। तो इस एक्सपर्ट कमेटी ने भी कहा है कि दिल्ली में अभी पंद्रह हज़ार हॉस्पिटल बेड्स की अतिरिक्त आवश्यकता है और अगर बाहर के लोगों को भी इन सुविधाओं का लाभ उठाने दिया जाएगा तो ये नौ हज़ार बेड्स केवल तीन दिनों में ही भर जाएंगे। तो इस कारण को भी दिल्ली सरकार ने बताते हुए कहा है कि फिलहाल के लिए दिल्ली सरकार अपने अंतर्गत सारे अस्पतालों के बेड्स को केवल दिल्ली रेजिडेंट्स के लिए ही सुरक्षित कर रहा है और केंद्र सरकार के अंतर्गत जो अस्पताल हैं वहाँ बाहर के लोगों का भी इलाज होता रहेगा। तो ये भी एक विवादास्पद मुद्दा है और इस पर आपको सोचना चाहिए कि इसके क्या प्रोज हो सकते हैं, क्या कॉन्स हो सकते हैं, कि इसके फेवर में क्या आर्गूमेंट आ सकते हैं, इसके अगेंस्ट कौन से आर्गूमेंट हो सकते हैं। दिल्ली सरकार ने अपनी सफाई में ये जरूर कहा है कि नॉर्मल सिचुएशन में दिल्ली में जो भी स्वास्थ्य सुविधाएं हैं वो सभी के लिए, देश भर के लोगों के लिए और बाहर के लोगों के लिए भी उपलब्ध हैं। लेकिन क्योंकि ये महामारी एक विषम संकट पैदा कर रही है और इसमें दिल्ली के लोगों का पहला अधिकार बनता है दिल्ली की स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए और दिल्ली सरकार उनके लिए खासतौर से उत्तरदायी है, इसलिए उसने ऐसा कदम उठाया है। बाकी टेस्टिंग को लेके भी दिल्ली सरकार और जो केंद्र सरकार है इसके बीच में मतभेद है और केंद्र सरकार लगातार ये कह रही है कि दिल्ली सरकार डेटा को ट्रांसपेरेंटली शेयर नहीं कर रही है और जैसी स्थिति है उसका सही आकलन नहीं कर रही है और जिस व्यापक स्तर पे टेस्टिंग होनी चाहिए उसको करने की जगह दिल्ली सरकार ने जो नियम बना दिए हैं उससे टेस्टिंग और ज़्यादा कम हो गई है कि सिर्फ जो लोग सिम्टोमेटिक हैं सिर्फ उन्हीं की टेस्टिंग हो रही है, बाकी की नहीं। और एडिटोरियल भी इस बात को बताता है कि कई शहरों में बीमार सदस्यों वाले परिवारों के लिए परीक्षण की पर्याप्त पहुंच एक गंभीर समस्या अब बन गई है और कई सारे अस्पताल में भर्ती के समय रोगियों का कोविड और नॉन कोविड स्टेटस घोषित करना अनिवार्य हो गया है और टेस्टिंग के अभाव में उनको एडमिशन लेना दिक्कत हो रहा है अस्पताल में। तो कई सारे अस्पतालों से रोगियों को वापस भेजने की भी खबरें आ रही हैं कि वहाँ एडमिशन उन्हें नहीं मिल पा रहा है। और एडिटोरियल कहता है कि अगर एक आइडियल सिचुएशन में देखा जाए तो प्रत्येक व्यक्ति जिसे संक्रमण की समस्या आ रही है या जो अपना टेस्टिंग कराना चाहता है उसे अपना परीक्षण कराने का अधिकार होना चाहिए। और इस प्रकार अस्पताल प्रशासन द्वारा मरीजों को भर्ती नहीं करने की स्थिति से ये आम धारणा बन रही है कि राज्य सरकार जब डिजीज़ के कर्व यानी कि डिजीज़ का जो स्प्रेड है उसको रोकने में जब विफल हो रही है तो वो डेटा को कम करने की कोशिश कर रही है या डेटा को ट्रांसपेरेंटली शेयर नहीं कर रही है, जिससे कि जो संक्रमण का स्केल है उसका सही अंदाज़ा लग नहीं पाए और ये किसी के भी हित में नहीं है। और यहाँ आपको पता होना चाहिए कि एक टर्म यूज़ किया जाता है कि फ्लैटन द डिजीज़ कर्व, यानी कि जो बीमारी का कर्व है वो जैसे बढ़ रहा है उसको आप फ्लैट करने की कोशिश करते हैं, उसको चपटा करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि दिल्ली सरकार जो डेटा है डिजीज़ के बारे में उस कर्व को चपटा करने की कोशिश कर रही है, जो कि अपने आप में सही नहीं है। और भी एक कंट्रोवर्सी हो रही है कि दिल्ली सरकार ने COVID19 रोगियों के लिए बेड उपलब्ध कराने के बारे में जो दावे किए हैं वो कहीं ना कहीं जो बाकी इंडिपेंडेंट एजेंसीज के द्वारा रिपोर्ट है, पेशेंट्स के द्वारा रिपोर्ट है, उससे मेल नहीं खाते हैं। तो यहाँ भी दिल्ली सरकार को ये कोशिश करनी चाहिए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में बेड्स को उपलब्ध कराएं और ये इंश्योर करें कि प्राइवेट अस्पताल भी अपने बेड्स जो 20% की संख्या दिल्ली सरकार ने निर्धारित की है उसके अनुसार अपने बेड्स COVID19 मरीजों के लिए रिजर्व रखें। और दिल्ली के मुख्यमंत्री ने निजी अस्पतालों का बिना नाम लिए ये आरोप उन पे लगाया है कि कई सारे अस्पताल ऐसे समय में अपने बेड आवंटित करने के लिए एक बड़ी राशि ले रहे हैं पेशेंट से। लेकिन एडिटोरियल का मानना है कि इस तरीके का आरोप अगर सही है तो मुख्यमंत्री को इनका नाम लेना चाहिए इन अस्पतालों का और इन पे कार्रवाई होनी चाहिए कड़ी से कड़ी। लेकिन अगर ये सिर्फ कहने के लिए कहा गया है तो ये इस वक्त पे कहना ठीक नहीं है और इससे जो प्राइवेट अस्पताल हैं उनके कर्मचारियों का भी मनोबल टूटता है। और यहाँ आपको एक और टर्म पता होना चाहिए, प्राइस गाउजिंग, जो कि अंग्रेजी का शब्द है। जब किसी आपदा या महामारी के समय जो अस्पताल हैं या कोई भी एसेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करा रहे हैं, जैसे फ़्लाइट्स वगैरह हैं, इनके टिकट महंगे हो जाते हैं, तो इसको कहा जाता है प्राइस गाउजिंग, कि आप एक आपदा की स्थिति का गलत फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं तो इसको कहते हैं प्राइस गाउजिंग। ये आपको पता होना चाहिए। और अंत में एडिटोरियल यही कहता है कि अस्पताल जैसे संस्थान जिनका उद्देश्य धन अर्जित करने के बजाय लोगों तक किफ़ायती स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान करना है और जो इस संकट के समय अत्यावश्यक सेवाएं प्रदान कर रहे हैं, उन पे राज्य सरकार द्वारा ऐसे एफआईआर लॉन्च करना बिल्कुल भी उचित नहीं है और ये कहीं ना कहीं सरकारी तंत्र का गलत प्रयोग है, दुरुपयोग है और इसको दिल्ली सरकार को वापस लेना चाहिए। तो ये थे एडिटोरियल के की पॉइंट्स में। अब आइए देखते हैं की कॉन्सेप्ट्स। तो आज की कॉन्सेप्ट्स में सबसे पहले देखते हैं RT-PCR और एंटीबॉडीज टेस्ट के बीच का फ़र्क। तो यहाँ हमें पता होना चाहिए कि एंटीबॉडीज़ किसे कहते हैं। तो एंटीबॉडी, इन्हें इम्यूनोग्लोबुलिन भी कहा जाता है और ये एक तरीके के प्रोटेक्टिव प्रोटीन होते हैं और ये जो बॉडी के अंदर इम्यून सिस्टम होता है उनके द्वारा ये प्रोड्यूस किए जाते हैं जब बॉडी में कोई एंटीजन आता है, जिसको आप समझ सकते हैं कि कोई फॉरेन सब्सटेंस जिससे बीमारी हो सकती है। तो एक बहुत ही बड़ी संख्या के सब्सटेंस हैं जिनको बॉडी के द्वारा एंटीजन समझा जाता है और ये सारे के सारे डिजीज़ कॉजिंग ऑर्गेनिजम्स या टॉक्सिक मटेरियल हैं। और एंटीबॉडीज़ क्या करते हैं, ये पता करते हैं, रिकॉग्नाइज करते हैं और अटैक करते हैं इन एंटीजन्स पे और इनको बॉडी से दूर करते हैं और इस तरीके से इम्यून सिस्टम बॉडी को डिजीजेस से बचाता है। इसी पे आधारित है Antibody Test और Antibody Test को यूज़ किया जाता है स्क्रीनिंग के लिए, खासतौर से COVID19 के लिए। और स्क्रीनिंग के लिए इसको यूज़ इसलिए किया जाता है क्योंकि ये काफ़ी जल्दी रिजल्ट देता है। लेकिन इसके साथ एक नुकसान ये है कि इसके रिजल्ट कभी-कभी गलत भी होते हैं, मतलब ये फॉल्स पॉजिटिव भी देता है, फॉल्स नेगेटिव भी देता है। फॉल्स पॉजिटिव यानी कि इसके द्वारा बताया गया कि भाई व्यक्ति को COVID19 है, लेकिन असल में COVID19 नहीं है। और फॉल्स नेगेटिव की बताया गया कि व्यक्ति को COVID19 नहीं है जबकि उसे है, तो ये फॉल्स नेगेटिव हो गया। और इसी वजह से भारत सरकार ने RT-PCR Test को ही मान्यता दी है कि RT-PCR जो कि हम आगे देखेंगे, और ये एकदम कंफर्मेटरी टेस्ट है, ये जेनेटिक मटेरियल को टेस्ट करता है और इसी वजह से ये 100% कंफर्मेशन के साथ बताता है। और Antibody Test में बॉडी का रिस्पॉन्स क्या है वायरस के लिए, उसको टेस्ट किया जाता है और इससे पता चलता है कि व्यक्ति को इस वायरस का असर हुआ कि नहीं। और एक बार अगर स्क्रीनिंग टेस्ट यानी कि Antibody Test से पता चलता है कि पॉजिटिव है, तो फिर RT-PCR किया जाता है, जिससे कि ये कंफर्म हो जाए कि व्यक्ति को ये COVID19 पॉजिटिव अभी है कि नहीं। और इसीलिए भारत अभी सिर्फ RT-PCR Test कर रहा है क्योंकि Antibody Test में कई सारी दिक्कतें सामने आ रही थी और वो गलत रिजल्ट्स आ रहे थे उसके द्वारा। और इन दोनों में जो अंतर है वो ये है कि RT-PCR Test जो है वो वायरस जेनेटिक मटेरियल जो RNA है उसके लिए टेस्ट करता है, जबकि एंटीबॉडी पता करता है बॉडी का रिस्पॉन्स कि बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज़ बनी हुई हैं कि नहीं। तो कभी भी अगर वायरस ने हमला किया है, बॉडी के अंदर आया है, तो फिर बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज़ होंगी जो कि इस टेस्ट के द्वारा डिटेक्ट हो जाएंगी। और RT-PCR जो है ये डायरेक्ट एविडेंस देता है कि व्यक्ति बीमार हुआ है, उसके अंदर ये वायरस का प्रेजेंस है, जबकि Antibody Test के द्वारा इसका इनडायरेक्ट एविडेंस मिलता है। और किस वजह से Antibody Test ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं, तो क्योंकि ये ज़्यादा संख्या में और कम तामझाम के साथ ये टेस्टिंग की जा सकती है, इसलिए बहुत सारे देश इसको यूज़ कर रहे हैं स्क्रीनिंग के लिए। जबकि जो RT-PCR Test है वो कॉम्प्लिकेटेड भी है, एक्सपेंसिव भी है और टाइम कंज्यूमिंग भी है। तो इन तीनों वजहों के चलते वो बहुत लार्ज स्केल पे करना मुश्किल है। अब देखते हैं पीसीआर टेस्ट के बारे में। तो यहाँ आपको पता होना चाहिए कि कैरी मुलिस, पीसीआर का मतलब है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, और कैरी मुलिस जो एक अमेरिकन बायोकेमिस्ट थे, उन्होंने इस टेस्ट को इन्वेंट किया और इनको नोबेल प्राइज भी मिला केमिस्ट्री का 1993 में। ये आपको प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से पता होना चाहिए। और इस टेस्ट में कॉपीज बनाई जाती हैं एक डीएनए के सेगमेंट की, और इसमें जो एंजाइम यूज होती है वो उसका नाम है पॉलीमरेज। तो ये जो नाम पॉलीमरेज चेन रिएक्शन में पॉलीमरेज है वो इस एंजाइम के द्वारा आ रहा है। और इसमें जो चेन रिएक्शन है वो बताता है कि डीएनए फ्रेगमेंट किस तरीके से कॉपी होते हैं। तो एक की कॉपी करके दो बनते हैं, दो से चार बनते हैं, और इस तरीके से ये साइकिल चलती जाती है। और एक फ्लोरोसेंट डीएनए बाइंडिंग डाई यानी कि कलर यूज़ किया जाता है जिसको प्रोब कहते हैं, ये डीएनए के साथ मिला दिया जाता है और यही शो करता है या दर्शाता है प्रेजेंस वायरस की एक फ्लोरोमीटर पे। और क्योंकि कोरोना वायरस आरएनए का बना हुआ है यानी कि राइबोन्यूक्लिक एसिड का, और ये जो टेस्ट है ये सिर्फ डीएनए डिटेक्ट करता है, इसलिए ये आरटी वाला प्रोसेस यूज होता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। और रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम के द्वारा इस आरएनए को डीएनए में तब्दील किया जाता है, डीएनए की कॉपीज बनाई जाती है, इनको बड़ा किया जाता है और इस पूरे प्रोसेस में करीब 24 घंटे लगते हैं रिजल्ट देने में। तो ये काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग है और कॉम्प्लिकेटेड भी है। अब देखते हैं reverse transcription polymerase chain reaction. तो ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। COVID19 के दौरान ये सबसे ज़्यादा चर्चा में भी रहा है। तो ये एक लैब टेक्निक है जिसमें कि रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन किया जाता है आरएनए को डीएनए में और फिर पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के द्वारा इसको टेस्ट किया जाता है। और इसको मुख्यतः यूज़ किया जाता है आरएनए का अमाउंट मेजर करने के लिए कि कितनी मात्रा में आरएनए वहाँ मौजूद है, स्पेसिफिक टाइप का आरएनए। और इसको अचीव किया जाता है रियल टाइम पीसीआर और क्वांटिटेटिव पीसीआर टेक्निक के द्वारा। और RT-PCR एक मेथड है टेस्टिंग का जिसमें कि नेजल या थ्रोट स्वैब लिया जाता है। तो नाक या गले से एक स्वैब के थ्रू सैंपल कलेक्ट किया जाता है टेस्टिंग के लिए। और ये भी काफ़ी प्रॉब्लमेटिक है क्योंकि इस टेस्टिंग वाले प्रोसेस में जब ये नाक या गले से ये स्वैब लिया जाता है तो जो हेल्थ पर्सनल है उनके इन्फेक्ट होने का भी खतरा काफ़ी बढ़ता है। जबकि एंटीबॉडीज़ टेस्ट के साथ ये सुविधा है कि वहाँ ब्लड लिया जाता है और वो ज़्यादा आसान है टेस्टिंग के लिए और ख़तरा संक्रमण का काफ़ी कम है। और इन एंटीबॉडीज़ टेस्ट को सीरोलॉजिकल टेस्ट भी कहते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो सीरोलॉजिकल टेस्ट का मतलब है कि ये ब्लड बेस्ड टेस्ट है, इनमें रक्त लिया जाता है जो कि ज़्यादा आसान है करने में। तो ये था आज के Editorial Analysis में। अब आइए देखते हैं किस प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं प्रीलिम्स और मेंस में। तो प्रीलिम्स में आपसे पूछा जा सकता है RT-PCR के बारे में, एंटीबॉडीज़ टेस्ट के बारे में। इनके बारे में आपको सही तरीके से पता होना चाहिए कि टेस्ट क्या है, क्या करते हैं, इनके बीच में अंतर क्या है। तो ऐसी चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। पीसीआर टेक्निक किसने इन्वेंट की थी, इनके बारे में भी पता होना चाहिए। और एंटीबॉडीज़ टेस्ट स्क्रीनिंग के लिए क्यों ज़्यादा उपयुक्त हैं, ऐसी चीज़ों के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। दूसरा Section 188 of IPC, ये भी काफ़ी चर्चा में रहा है, तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि ये कब लागू होता है। एपिडेमिक डिजीजेज एक्ट 1897, उसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। और दूसरा जो कानून काफ़ी लगा इस COVID19 के दौरान तो वो है डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। COVID19 से जुड़े हुए कई तरीके के सवाल पूछे जा सकते हैं जो साइंस बेस्ड भी हो सकते हैं, लॉ बेस्ड भी हो सकते हैं, तो उस पर आपको पता होना चाहिए पीटी के लिए फैक्चुअल। मेंस में जब आते हैं तो हम देखेंगे कि हेल्थ जो कि एक स्टेट सब्जेक्ट है, तो यहाँ केंद्र और राज्य सरकार के बीच में कैसे संबंध हैं और किसकी जिम्मेदारी बनती है, इस तरीके के सवाल भी बन सकते हैं। स्टेट गवर्नमेंट्स की खास तौर से जिम्मेदारी बनती है क्योंकि ये स्टेट सब्जेक्ट में आता है। और पब्लिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में भी सवाल पूछा जा सकता है कि क्या स्टेप्स या मेजर्स सरकार के द्वारा लिए गए हैं, क्या आपके सुझाव हो सकते हैं इसको और बेहतर करने के लिए, जीडीपी को कितना बढ़ाना चाहिए, हेल्थ सेक्टर के लिए क्या सरकार के टारगेट हैं, क्या और किया जा सकता है इस महामारी से सीख लेते हुए। और एक जो महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि इंटरव्यू के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है, वो ये है कि दिल्ली सरकार ने जो अब कहा है कि हेल्थ सर्विसेज इस महामारी के दौरान सिर्फ दिल्ली के लोगों के लिए उपलब्ध होगी, तो इसके बारे में पक्ष और विपक्ष के पॉइंट्स आपके पास होने चाहिए कि दिल्ली सरकार के क्या रीज़न है और इसका विरोध जब हो रहा है तो क्या रीज़न है। तो यहाँ एक बहुत बड़ा आर्गूमेंट ये भी है कि दिल्ली क्योंकि पूरे देश की राजधानी है, तो दिल्ली में जो रिसोर्सेज हैं वो केंद्र की तरफ से सबसे ज़्यादा भी आते हैं, तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो बाकी जगहों में रहने वाले लोगों का भी एक अधिकार बनता है कि वो देश की राजधानी में आके स्वास्थ्य सुविधाओं और दूसरे सुविधाओं का लाभ उठा सकें। तो इसको डिनाई करना कितना सही है, कितना गलत है, इस पे आपको पता होना चाहिए। तो ये था आज के Editorial Analysis में। फिर मिलेंगे एक नए एडिटोरियल के साथ। धन्यवाद।